तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं, प्रबीन भाई आज सडक में ज्जुते बहन रहे है हाँ प्रबीन भाई को मौसा जी घर पर आने वाले थे, हमने देखा उनकी गाड़ी घर पर आने हाली है मुसा जी मतलब जो प्रवीन भी आगे पापा मेरे मुसा जी लगते हैं तो मतलब उनकी गाड़ी के घर पहुचने से पहले हम लोग ने जूते हाथ में उठाए है मास्क भी लेना भूल गयार में फोन भी है मेरे पास बाकी हम लोग भागे वहीया ने सूज भी नी पहने थे देखो सूज भी रस्ते में पैंडरिंग मौसा जी ने देखिया ने पर बोरिंगे कहां जा रहे है घर पर बैठो पढ़ाई और मैं आज करना हूं आज नहीं व्लोग की शुरुवात नी ब्लोग नी व्लाग होता है गाइस कुछ से करते हैं हां तो गुद्मारिंग एवर्वन दिस इस तपेश और सवागत आप सभी का तपेश व्लोग में विट प्रवीन सिकोटी मैं को ब्रदर को पार्टनर को शुद्मारी जाले तो आज हम आने वाले तो आपको बॉल रहे हैं और शाट करते हैं और कि आपको दिखाने वाले जौर्च की पहारियां और हमालियन सफारी करए कोई हelicopter राइड वगेर अभी है सायद वहां से वहां से वह भी हम आपको कवर करते दिखाने वाले और काफी अच्छा मंदिर है तैघना में और काफी सारे लोग सरद्धालू लोग यहाँ पर आते है इसको श्रद्धालू सर्क धालव प्रकटे श्रमाह recommend के नाम सर्क परकटे Awak मंदिर के नाम से भी जाना जाता है और मैं आपको सबसे मेन बात ये बता दू कि इस इस मंदिर में जो है दान नहीं चड़ा है जाता है कोई भी डोनेशन या कोई भी दान पातनी वगर नहीं है इस मंदिर में एस लिए बहुत से कम मंदिर है यह गोल से लिए रास्ता निकलग जाता है मसूरी के अर यह जाता है हमारा क्याप्यटीफ वाल्मस्ट्ट। 12 किलोमेटर दूर दूर है और आप देख सकते हैं वह है प्यारास मसूरी सहर। यह लुक्स अमेजिंग दूरिं विंटर लाइन सीजन। और लॉट्स अपीपल उस्टो कम हैर अवरी सीजन और काफी देर तक ट्राफिक में ऐसे गुहीं करने के बाद इकडम वह इस्ट्रॉल करते करते अब हमाचुके मतलब एक अलग रास्ते पर यह रास्ता मतलब काफी बारा किलो मेटर का है और इस पर ट्राफिक यूजरी बहुत कम होता है हमारा इंडियन फ्लैग भी आपको दिख रहा होगा और यह हम मसूरी पार करके जो आय रहे है यह भटता फॉल है सामने अलाम से चला भाई और यह ता तेज गाड़ी चला रहे है मुझे थोड़ा डर लग रहा है और यह मसूरी है और टीविटा और आप दिख रहे है आपको कि अब भाई कहां बता रहे थी तुम पैठोल बंप पैठोल बंप हाँ नहीं आए तो आप बोल देते मुझको पैसे दे तो मैं भरा के ला दो ना इच मझा पैसे दे थे तो मै लाता सह जाने साहता तुम लेको खाओगे कही साहते दे लाओगै न कहां से लाओगै अब तक करन डेल्क पाड़ देधा तनने तक करन रहें लिए तब तक लेको दो तब तक लेके शाब ट 딱ां यहीं पे कहरे रहेंगे अध्या करता है ना पड़ी के तो आप है यहां आप यह जो अभी तो तुम से भी छोटे है निखे नैंने कि भाय से अमने करें कि चाही के लिए कुछ देदो मुझे पिलूंगा पैसे वैसे देदो हमने तुमने का यार पैट्रोल से खुद के ट्रोल के मुझे तो पैट्रॉल ब्रा के आजाओंगा आगे से हमनें तो बाच्वन से आ एक यह बना रहे हैं जुट तो गाइज अब हम जोर्ज के डलान पर पहुंच चेके और यहां से जाना है में नीचे तो देखो गाइज लोगों आप सभी लोग अगर जाते तो आपको बाइक जो है यहीं पर लगानी पड़ी जो भी अपने वेहिकल से आते हैं कारवार के लिए यहां पर पार्किंग बन और अब जो है हमें क्या है कि यहां से बाइक बाइक खड़ी करके पर्ची वर्ची करता के 40-50 उर्पे की और पैदल ही जाना पड़ता है देखा गया अभी देना अभी 1.2 किलो मेटर बचा हुआ है और अभी इतने में ही जो है हालत हमारी खड़ाब हो गई है लोकेशन देखी आप कैंपिंग वैंपिंग के लिए और यह जो काफे टाइप है दम जंगलों के बीच में काफी अच्छा लग रहा है और यह पहुंच चुके हैं पार्क कैफे के पास यहां से थोड़ा सा ही है जहां से जो जो जॉर्ज की स्टैच्यू अगेरा मूर्थी अगेरा है और यह भी काफी अच्छा दिख रहा है काफे है अना तपिष भाई है पार्क कैफे दम निकल गए यहां तक आनल में पर तो भाई लोगों अब हम यहां पहुंच चुके हैं और वह उपर वहां पहाड़ी पर जाना है हमको जो पहाड़ी आपको दिख रही होगी यही पहाड़ी हमने आपको नीचे से भी दिखाई थी यहां पर पहुंच नहीं है तो भाई देख हैं तो आपको पढ़ जाएगा पांच जादा नहीं है चेह रूपे की एर सफारी है और यह सर्फ साथ मिनट आपको घुमाएगा उपर से मसुरी माल रोड और बुद्ध क्या है बुद्धा चॉक बुद्धा चॉक यह सब चीजे और जौर्ज की पहाड़ी और साथ यहां पर है जिस दिन आए उसी दिन हेलिकॉप्टर नहीं है यह उपर से ओडर आया है कि हेलिकॉप्टर उडान नहीं भरेगा मौसम वौसम को कोई इस्व है साइब और अब हम आपको दिखाते हैं यहां क्या है जौर्ज की पहाड़ी पर देखो भाईया यहां यहां पर जो है पुराने बिल्डिंग थी इसको चमका के नहीं बना दिया गया है और थोड़ा नहीं भी बना दी गई है और यह यहां पर आप देख सकते हैं और यह देखो कि ग्राउन इत्वा अच्छा ए नजाल तो काफी अच्छी है, ज्गे काफी अच्छी है, बस पीछे से जो है पैदल आना पड़ता है हमको वो तोड़ा गलत है नीचे से दो किलोमेटर हमको पैदल आना वड़ता है और लगभग लगभग आपका जो है दो किलोमेटर यहां से आपको रूस पहाड़ी पे जाना पड़ेगा पैदल पैदल जिसमें जो है आपके पूरे दम निकल जाएंगे और आप बिल्कुल कोई व पारी होट बलून और ग्राय कोक्तेल और यहां तो शाला कुछ भी नहीं मिल रहा है मतलब होई है ना मैंने में बना दो आप सारी डिशे लिख दो मिलेगी एक मिलेगी तो चार्जे जित्ता कम कि बस में क्या बता हूँ मात तो शाजार उपर क्या होता है अभी लो बार गूम लेगा बंदा किते बार गूम लेगा वैसे भी साथ मिन इतो गूम रहा है मैं तो जब तक आवे घंटे ना गूम था तक मजा नहीं आएगा एक मिनिट पर एक हजार उपर है तो बनिट वसे स्टार्ट उने भी लग के संकारों खृष है घ्रा देख रहिए एक लेगा देख रहां किती नाइसाफ हो रही है जौर्ज के ज़ुके होते हुए लोग अ कि यहां पे तुमारे तुमारे नाम पे अराट ना थो यहां एलि economies जोर्जों कर दो हैं करो करों करों कर श्राइ जοर्ज़ काफी बुजर्ग हो चुके है यहां बाता दो इनको ऐसा हो रहा है यहां नी है अजर नहीं बुलाना प़ाया है तो अब हम निकल चुके उपर पहाड़ी की तरफ और यह हमारे आगे तब इस पर यह जा रहे हैं और यह काविशार लोग उपर से आभी रहें नीचे रस्ते में देख सकते हैं पत्थरी पत्थर हैं लगे वे तो भाई लोगों अब हम जा रहे हैं उपर चौर्च की पहाड़ी पर क्यों तपिश भाई तपिश भाई का जो हो गया है मूड गराब हो गया है फैदल चल चल च मुझको सोने भी नहीं दिया बोला जोड चलेंगे जोड चलेंगे और अब बोल रहा है आधि मेंसी वापस चलते हैं कि मैं ठक गया हूं तो ऐसा होने वाला नहीं है तो भाई लोग जोड़ की पहाड़ी तक आप हमारे साथ वीडियो में बने रहे हैं और हम आपको उपर जाके पहाड़ी दिखाएंगे और यहां से बहुत ही अच्छा नजा रहाता है बहुत जाता है काफी उचाई पर है यह जगे बात देख रहे हैं कि ते खूप शुरत लग रहे हैं यहां पर जो है तब इस तुभाई आगे आगे जा रहा है बिलकुल आज टेंपर नहीं पकट रहा है आट पर यहां मेरे दम निकल गए हैं एक आप में हेलमेट एक आप में कैमेरा बस जाए जारे हैं और यह आप देख सकते हैं किती खतरनाक सीड़ी आ हैं यहां पर एक्तम मतलब फेपड़े बाहर आ जाएं जो इन सीडियों में चड़के हरचा भाई आगे से वुलॉग बन रहा है और काफी सारे लोग वहां आगे पहुंच चुके है इस ता काफी सही हो गया है जो आगे लिए लोग अधिया लोग हम यहां से सीधा उधर जा रहे हैं यहां से रस्ता नहीं है जाना था मैं यहां से और हम जा रहे हैं यहां से बटिया से अधिया और यहां तप इस भाई उपर से हमें देख रहे हैं और मनी मन गाली भी दे रहे हैं मुझको वैसे मुझको क्यों देगा है वैसे इसने सुबह उठते ही मुझे ऐसा दुखी कि आज सोने भी नहीं दिया पूला जॉर्च चलो भई यह जॉर्च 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 जानाए कि मैंने का एफराइ चल लेते नहीं कि जॉर्च आना देखो इस बंदे को सकल देखो 12 13 14 सब बच गए आज ही और काफी आ गए हम उपर पूरी फूल जुगी है मेरी जॉर्च चरणाए चर्णियों पर देखो सामने अला पहाड जो है किता प्यारा पहाड आईगी आप देखे रहोंगे और चरचर के जो है मेरी आलत कराब वही है और यह हम यहां से हमने चलना शुरू किया था और यहां से आप देख सकते है य पर हम जॉर्ज की जो इस्टेचिय था वो लगवादा सर जॉर्ज कर और यहीं से हमने चलना शुरू किया है और इतनी पहाड़ी को हम चलते हुए नापते हुए पूरे खतरों से एडवेंचरस रस्ते से ऐसे रस्ते से हम आये हैं यहां से और अब जाके हम कहां पर पहुंच बाई जैसे नहीं लग रहा है और बाई सच कहूं तो हालत ख्राब हो चुती है प्रभीन विया को देखो पता नहीं कहां कहां जाने की लगी हुए और यह आप लोग देख रहे हैं सामने जगह है यह कुछ लोग का कहना है कि यह वो है बदराज और कुछ लोग अब दिखा अब दिखा अब दिखा अब दिखा अब मुझे बचाए चलने को चलो ना फिर इतना डाइंग भी लगा रहे हैं आहां बहां कर बाते कर आलो इंस चार है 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 यह फिर फाइनली अराइब ऑन जब रीच जोड जब एवरेस्ट उप अब अब जोड़ जब जेर तो सब्सक्राइब कर दोगे अब जाएवरेस्ट और अब भात महनत लगी है हां यहां पर मतलब जो पहाडी उसमें चलने में मुश्किल नहीं जितना उसमें उपर आने में तो मुझे इतना डिफिकल्टी कि से सुई नहीं सच बताऊं तो और आप देख सकते कि इती प्यारी जगह है प्रवीन भाई के तो दम निकल चुके हैं अभी एक हलका सा बाग की आवाज चाहिए थी यह डर गए एक दम प्रवीन भाई ने मुझे परिशान करके रख दिया वीडियो बना मैं आगे चलूँगा मैं ओपर जाओंगा इधर से जा रहे हैं हेलमेट पकड लो भाई एक हाथ मैं मेरे घममल एक मैं हैलमेट मैंका फॉर ऊरूंड परिशान करना है तो अच्छा परिशान करना है यारे बेकार बेकार से लोग है ना दुनिया में मैं कैसा आऊ ऊपर हब अग्ले लोम में पर आओं कैसे पकड़ के तो अर। ऑड़ा पकड़ के उपड़े हो पकड़ के लो है कि अप्रिख वाई में पकड़े हैं तो यह हमारे विए क्या नाम है और यह सब है वालाया वे जो सुड़री साहने जोरे बात 낭ाना आगिंग हां वी मुस्तले करेंग है जोरे जोरे माभी हेलो बोलो कॉरेस बना दूप्ति है प्लीका perilो में पंगे, है any real इसरी में तो शूर्ध राजा एक वाल Realty कें एक राला रांस कि रा के यह ला रा Amp देखे देखे नहीं नहीं यार बहुत अच्छा है तो इस पर भाई अब हमारे साजना गाना बजाने वाले हैं गाने वाले हैं गाने वाले हैं और ये बजाने में बहुत अच्छा वालत है अच्छा है चुड़े शते काप्ले से समर्का क्यायव भालन्यमन आ र्ण क्युक्स तो जोल आ एमने सोफवे दिक के विडें जोली झाल जोली हमन्ग फर भालन जोली हम आगे हैं जोड से नीचे उतर के ठीक है और तब इसको बोलने दो जो भी बोल रहा है भले इसके हो गई आलत खड़ाब मुझे बहुत मज़ा है और मैं दर गया क्योंकि मैं उचाए पर जाता नहीं हो जाता और तपीजवाई जाते रहते हैं और यह यहां पर काफी सारे यह लगा रखें मीनी वैन टाइप हैं और यह मैगी वैगी आप लोगों को प्रोवाइड करते हैं देखो वहां पहारी पे गए थे हम और वहां से आच चुके हैं हम नीचे अब तो आप लोग देख सकते भाई लोग यह हलिकॉप्टर है यहां पर और यह आज कल एयर सफारी करवा रहा है यहां पर और आज तो यह बंद है फिलाल तसके मैंने आपको बताया था उस टाइम एवेलेबल भी नहीं थ है हेलिकॉप्टर और अभी यहां पर अवेलेबल हो रखा है और मौसम तो काफी अच्छा दिख रहा है लेकिन यह लोग बोल रहे हैं कि जो है आज एयर सफारी नहीं हो सकती है और व्यू तो काफी अच्छा है यहां पर बहुत ही गजब का व्यू है थोड़ा दूर है दे